जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्यों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो स्पेशली SSC GD में लड़कियों को लेकर है कि लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट फोर्स कौन सी है। आपने देखा होगा SSC GD में जितनी भी फोर्स होती है उन सब में लड़कियों के पद दिए गए हैं, लेकिन इनमें से अच्छी जो जॉब है वो कौन सी है। वैसे आप सबको पता है SSC GD आपको जीडी रैंक पर यानी जनरल ड्यूटी कांस्टेबल रैंक पर आपको भर्ती करता है। तो इसमें लड़कियों के लिए कौन सी फोर्स बेटर है, क्योंकि लड़कों का तो ऐसा है कि वो कोई सी भी फोर्स में सेट हो जाएंगे, लेकिन लड़कियों के लिए मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया था, उसमें भी कई लड़कियों ने कमेंट किया था कि सर हमको एक बार और डिटेल में बताओ, समझ में ही नहीं आया कि इसमें क्या होता है, इसकी ड्यूटी कैसी होती है, और स्पेशली लड़कियों को इसके बारे में कईयों को पता भी नहीं है। तो ये वीडियो सिर्फ लड़कियों के लिए कि कौन सी फोर्स आपको फर्स्ट चॉइस देनी चाहिए, कौन सी सेकंड, कौन सी थर्ड, कौन सी फोर्स की ड्यूटी कैसी होती है, उसकी मैं आपको एक छोटी सी ब्रीफ इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो आपको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है। भाई सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो ऊपर की तीन नो वैकेंसी SSC GD के थ्रू आती है, जिनमें से ऊपर की जो तीन वैकेंसी है इनको आप हटा लो, क्योंकि इसमें आठ दस बीस पच्चीस पोस्ट आती है, जिसमें लड़कियों की दो से तीन पोस्ट होती है, तो इनके लिए आपको ब्रीफ करने की ज़्यादा जरूरत है नहीं, क्योंकि इनकी मेरिट एक सौ साठ से पार ही जाती है। ठीक है, लड़कियों के लिए दो चार पद होते हैं इसमें। अब अगर हम बात करें मुख्य ये छह फोर्स है, जिसमें सबसे ज़्यादा लड़कियों के लिए बी एस एफ में डिमांड रहती है, सी आर पी एफ में, सी I S F में डिमांड रहती है, एस एस बी में रहती है, I T B P में रहती है और असम राइफल में भी रहती है। ठीक है, तो देखो पहले मैं आपको इनकी ड्यूटी समझा देता हूं, आप समझना थोड़ा सा। बी एस एफ की जो ड्यूटी है, नाम से क्लियर होगा, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। यहाँ पर कई लड़कियों के भ्रम रहता है कि शायद लड़कियां बॉर्डर पर ड्यूटी नहीं करती, ऐसा नहीं है। जब आप फोर्स में लग जाते हैं तो आपको वो सारी ड्यूटी करनी पड़ेगी जो एक लड़का करता है, सेम टाइमिंग मैच करना पड़ेगा। अगर लड़का छह घंटा ड्यूटी कर रहा है तो लड़की भी छह घंटे ड्यूटी करती है। अगर जैसे लड़के ड्यूटी लग रहा है छह घंटा ड्यूटी छह घंटा रेस्ट, तो सेम लड़कियों की ड्यूटी लगती है छह घंटा ड्यूटी छह घंटा रेस्ट, महीने के तीस दिन। जिस जगह लड़का खड़ा होता है वहां लड़की भी खड़ी होती है। तो ऐसा नहीं है कि लड़कियां सिर्फ ऑफिस में काम करती है, लड़के बॉर्डर पे काम करते हैं, ड्यूटी करते हैं, नहीं। आपको बिल्कुल भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर राजस्थान के उस गर्मी में खड़ा होना पड़ेगा, जम्मू में खड़ा होना पड़ेगा, मोर्चों में, यानी जो ड्यूटी एक लड़के को आती है वो सब ड्यूटी आपको बी एस एफ में करनी पड़ेगी। और स्पेशली आपको मोर्चों में खड़ा रहना पड़ता है, भारत पाकिस्तान का जो बॉर्डर है उस पर लेकर। इलेक्शन ड्यूटी में भी आपकी ड्यूटी लगती है तो वो भी करनी पड़ती रहती है। बॉर्डर पर और भी कई एक्टिविटी होती है उनमें भी आपकी पेट्रोलिंग ड्यूटियाँ भी लगती है। तो यानी सभी प्रकार की ड्यूटी आपको यहाँ करनी पड़ती है बी एस एफ में। मुख्य रूप से इनका काम है भारत पाकिस्तान की जो सीमा रेखा है उसकी सुरक्षा करना। और आपने देखा होगा कस जो जोधपुर या जब जब आप जैसलमेर जाते हो तो वहां पर लड़कियां मोर्चों में खड़ी रहती है, बॉर्डर की तरफ नजरें टिकाए हुए, तो वो इसकी ड्यूटी है। अगर हम बात करें सी I S F, Central industrial security force, इसमें लड़कियों की ड्यूटी आपने एयरपोर्ट पे देखी होगी, मेट्रो में लड़कियां ड्यूटी करती है, औद्योगिक क्षेत्रों में ड्यूटी करती है, ठीक है। तो सेम ड्यूटी करनी पड़ती है, लड़कियों की मेट्रो में भी ड्यूटी लगती है, आपको एयरपोर्ट पे भी लड़कियां ड्यूटी करती हुई दिख जाएगी, इलेक्शन ड्यूटी में भी लड़कियां मिल जाएगी सी I S F की, और औद्योगिक क्षेत्रों की सुरक्षा करते हुए भी सी I S F की लड़कियां मिल जाएगी भाई, ठीक है। I T B P Indian Tibet border police force, इसमें काफी हार्ड होता है ड्यूटी करना वैसे I T B P में लड़कियों की, लेकिन करना ही पड़ता है क्योंकि I T B P की जो पोस्टिंग मिलती है आपको ज़्यादातर हिमालय उधर ही मिलती है, जो इंडिया और तिब्बत का बॉर्डर एरिया उसी में मिलती है, और वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा भी कई बार बहुत कम होती है जहाँ पर आपको ड्यूटी करनी होती है, और बिल्कुल लड़कियाँ वहाँ ड्यूटी करती भी है भाई। सी आर पी एफ भिन्न भिन्न प्रकार की ड्यूटी, सेंट्रल रिजर्व पुलिस पर, इसमें लड़कियों को भिन्न भिन्न प्रकार की ड्यूटी मिलती है। वी I P protection में मिलती है, आर एफ में लड़कियां जा सकती हैं, एन डी आर एफ में जा सकती है, कोबरा में अब शुरू हो गई जाना, पहले नहीं था अब जाना शुरू हो गई है। कश्मीर में लड़कियों को ड्यूटी करना पड़ता है, लेकिन हाँ कश्मीर का जो मेन ऑप्स है उसमें भी लड़कियों की ड्यूटी नहीं लग रही। बाकी छत्तीसगढ़ में लड़कियों की ड्यूटी लग रही है, इलेक्शन में लड़कियों की सी आर पी एफ की लड़कियों की ड्यूटी लगती है, और ग्रुप सेंटरों में इनकी ड्यूटियां रहती है। मतलब कोई फर्क नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जहां हाई मान के चलो कि ये रहता है वहां पर थोड़ा सा कम है अभी। अभी जैसे कश्मीर ऑप्स में लड़कियों को नहीं देते हैं अभी ड्यूटी सी आर पी एफ में, और छत्तीसगढ़ में कोबरा में नहीं देते हैं। बाकी जो महिला बटालियन है उन सब में ड्यूटी करती है लड़कियां। सी आर पी एफ में अलग से दस बटालियन महिला बटालियन है जिनमें लड़कियां ड्यूटी करती है, उनकी जहां पे पोस्ट होती है, इसलिए स्पेशली जब इलेक्शन के दौरान होती है उनकी, या और कोई दंगों में होती है तब भी होती है। आपने दिल्ली में भी देखा होगा जब आंदोलन है वहां पर भी सी आर पी एफ की बच्चियां आपको जो लड़कियां हैं सैनिक वो खड़ी मिल जाएगी भाई। असम राइफल में भी सेम ऐसा है, बिल्कुल पेट्रोलिंग ड्यूटी जाना पड़ता है, ऑफ ड्यूटी भी करनी पड़ती है असम राइफल में तो लड़कियों दोनों काम करने पड़ते हैं। एस एस बी में भी लड़कियों को भारत पाकिस्तान नेपाल बॉर्डर होता है उस पर खड़ा रहना पड़ता है। अब इसमें सबसे हार्ड कौन सी है, सबसे ईजी कौन सी? देखो अगर सबसे बेस्ट अगर लड़कियों के लिए पूछो तो फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए सी I S F और एस एस बी। ये क्योंकि जैसे सी I S F में आप ज़्यादातर नौकरी आपकी सिटी या बड़े शहरों में निकलेगी, क्योंकि एयरपोर्ट मेट्रो कहाँ चलती है, बड़े शहरों में होता है, वहीं आपको ड्यूटी करनी है तो आप फैमिली के साथ में अच्छे से रह सकते हैं बड़े शहरों में, ठीक है। एस एस बी इसलिए कि एस एस बी की जो ज़्यादातर ड्यूटी होती है वो शांत एरिया में भारत नेपाल बॉर्डर पर, और इलेक्शन ड्यूटी होती है तो आप शांतिपूर्ण तरीके से अपना जीवन निकाल सकती है। यहाँ पर छुट्टियाँ थोड़ी सी कम होती है इनमें, ठीक है। उसके बाद में आप जो बेस्ट चॉइस आपके वो आप सी I S F और एस एस बी में से कुछ भी मान सकते हैं बेस्ट, ठीक है, सबसे बेस्ट। इसके बाद में C R P F, third number पर आप सी आर पी एफ ले सकते हैं, उसके बाद में फोर्थ नंबर पर बी एस एफ ले सकते हैं, बाद में I T B P और सिक्स नंबर पर असम राइफल।
ठीक है। ये नहीं, लड़कियों के लिए सबसे बेस्ट फोर्स कौन सी है? आप एस एस बी या सी I S F first choice दीजिए, ये सबसे बेस्ट है। इनकी जो ड्यूटी है वो आसान है, आपको कहीं बहुत ज़्यादा पेट्रोलिंग नहीं करनी पड़ेगी, बार बार आपके ट्रांसफर नहीं होंगे। जैसे सी आर पी एफ में क्या होता है, बार बार ट्रेवल ज़्यादा होता है, अलग अलग प्रकार की ड्यूटियाँ नहीं, इसलिए ट्रेवल ज़्यादा होता है और लड़कियों को थोड़ा ट्रेवल करने में थोड़ा मुश्किल होता है। तो इनमें ज़्यादा ट्रेवल नहीं, आप एयरपोर्ट किसी लग गए वहाँ चार पाँच साल उसी एयरपोर्ट पर रहोगे, समझ गए बात को, तो ये फ़ायदा है। तो एक तो उस हिसाब से बढ़िया, एस एस बी में भी रिस्क वाला कोई एरिया नहीं है, सारा नॉर्मल नॉर्मल ड्यूटी है, सी I S F में भी वही है। उसके बाद में C R P F, C R P F उसके बाद में इसलिए बता रहा हूँ कि सी आर पी एफ में अलग अलग प्रकार की ड्यूटी हैं, बड़ी फोर्स है तो आपको कंफर्टेबली आप अपने जोन में ड्यूटी कर सकते हैं, चाहो तो एन एस जी में भी जा सकते हैं, अभी लड़कियां एन एस जी में है। उसके बाद में बी एस एफ, फिर I T B P और फिर असम राइफल, समझ गए। ये इस प्रकार से आप फर्स्ट चॉइस अपनी दे सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।